Hi friends, welcome to RambhasKitchen. आज मैं बनाने जा रही हूँ रेस्टोरेंट स्टाइल में Mix veg sabji, जो कि बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही यम्मी और पनीर की सब्ज़ी से भी टेस्टी ये सब्ज़ी बनेगा। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने ले लिया है एक बड़ा साइज़ में प्याज, जो कि मैंने कट कर लिया उसको रफली, और एक बड़ा टमाटर, उसको भी मैंने कट कर लिया है, और कुछ काजू, ग्रीन चिल्ली ले लिया मैंने चार, और पाँच छः कलियाँ लहसुन का, और अदरक है ये दो सूखी हुई मिर्च ले लिया मैंने, उससे कलर बहुत अच्छा आएगा ग्रेवी में। और ये एक तेज़पत्ता, ये आलू है, आप या तो बॉयल आलू ले लीजिए या तो कच्चा। इससे क्या होगा, आपका ग्रेवी जो है क्रीमी टेक्सचर आएगा, बिना आप क्रीम डाले हुए ही आपका टेस्टी बन जाएगा, क्रीमी टेक्सचर आएगा। ये हल्दी पाउडर, नमक, कसूरी मेथी, ये सूखा धनिया है साबुत, ये कुछ गर्म मसाले हैं जो मैं इसको रोस्ट करके ग्राइंड करके लूँगी। तो हाफ टी स्पून जी, ये जीरा है, एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, थोड़ी सी दालचीनी और ये काली मिर्च, दो लौंग है। इसको मैं रोस्ट करके ग्राइंड करके डालूँगी। ये वेजिटेबल ऑयल, आप कोई भी वेजिटेबल ऑयल ले सकते हैं। अब सब्जी में मैंने ले लिया है दो मीडियम साइज़ का आलू, जिसको मैंने छील करके धो कट करके धो लिया है, और एक छोटी शिमला मिर्च, उसको भी कट कर लिया। फूल गोभी हंड्रेड ग्राम और दो मीडियम साइज़ का गाजर है, जिसको मैं छील करके धो करके कट कर लिया है, और पचास ग्राम फ्रेंच बीन्स, सौ ग्राम पनीर और पचास ग्राम मटर, जो कि फ्रोजन मटर है, मैंने ले लिया है। मैंने पैन गरम करने के लिए रख दिया। एक चम्मच साबुत धनिया डाल देंगे और इसमें जो मसाले मैंने लिया खड़ी और उसको भी डाल देंगे और लाल मिर्च को डाल देंगे और उसको थोड़ा धीमे आंच पे भून लेंगे ताकि वो उस ग्राइंड अच्छी तरह से हो जाए और उसका टेस्ट भी बढ़ जाए। देखिए ये भून चुका है। अब सब्ज़ी भूनने के लिए पैन मैंने चढ़ा दिया है और ये जब चम्मच है, घर में जो खाना खाते हैं वो चम्मच से मैं चार चम्मच तेल डाल दूँगी और उसको गर्म होने दूँगी। अब इसमें आलू डाल देंगे। पहले आलू और गाजर को एक साथ फ्राई करेंगे, क्योंकि दोनों ज़्यादा टाइम लगता है पकने में, इसलिए दोनों को एक साथ फ्राई करेंगे। आप सारे सब्जी को एक साथ भी फ्राई कर सकते हैं, मतलब पहले आलू और गाजर को फ्राई कर लेंगे, उसके बाद फ्लावर डाल देंगे उसी के साथ, या आप तो अलग-अलग आप फ्राई कर सकते हैं। अब इसको भून लेंगे गुलाबी होने तक, थोड़ा सा गुलाबी होने तक, ज़्यादा नहीं। फ्राई करने से जो मिक्स वेज का सब्जी जो बनता है बहुत ही अच्छा टेस्ट बढ़ जाता है। तो इस तरह से इसको फ्राई करेंगे। अगर रेड गाजर है तो जल्दी पक जाएगा, अगर ऑरेंज वाला गाजर आपके पास है तो वो थोड़ा सा टाइम लगता है। इसको इस तरह से देखिए ये फ्राई कर दिया मैंने। अभी इसको इस ये क्योंकि ये थोड़ा गुलाबी हो चुका है, इसके लिए इसको निकाल लेंगे। अब इसी तेल में कॉलीफ्लावर डाल देंगे भूनने के लिए।
उसके साथ अब फ्रेश बीन भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसको अलग से ये भून रही हूँ, उसके बाद मैं उसको भूनूँगी। ये तब तक ये भून रहा है तब तक ये मसाले जो ठंडा हो चुके हैं उसको ग्राइंड कर लेंगे। भून चुका ये, अब इसको भी निकाल देंगे। अब इसका बीन्स डाल देंगे और उसको कैप्सिकम को भी डाल देंगे, क्योंकि बीन्स थोड़ा सा भूनने में कम टाइम लगता है और कैप्सिकम तो बहुत ही कम टाइम लगता है। अब इसको डाल करके दोनों को सब भून लेंगे। देखिए ये भी हो चुका है, अब इसको भी निकाल देंगे। अब मटर को अभी नहीं डालेंगे, वो ग्रेवी जब बनाएंगे तो उसी समय उसको उसमें डाल देंगे। अब इसमें एक चम्मच तेल डाल देंगे, क्योंकि उसमें तेल ख़त्म हो गया था। पनीर को भी भून लेंगे। अगर आप पनीर कच्चा डालना चाहते हैं तो भी टेस्टी बहुत अच्छा बनेगा। और ज़्यादा इसको न भूनें, थोड़ा हल्का सा भूनें और निकाल दें, क्योंकि ज़्यादा भूनने पर थोड़ा हार्ड हो जाता है पनीर। इसमें थोड़ी सी जीरा डाल देंगे और इसमें कसूरी मेथी थोड़ा सा डाल देंगे, उससे बहुत अच्छा टेस्ट ग्रेवी में आ जाता है। और एक तेज़पत्ता और उसके बाद प्याज डाल देंगे, इसको भूनेंगे। देखिए थोड़ा सा ये कलर चेंज हो चुका है प्याज का। अब इसमें लहसुन डाल देंगे और अदरक भी डाल देंगे, मिर्ची को भी डाल देंगे, ताकि थोड़ा भून जाए और उसके बाद ग्राइंड करेंगे तो अच्छा टेस्ट आ जाए। अब इसमें आलू भी डाल देंगे, इसको थोड़ा कवर कर देंगे ताकि आलू जो है वो पक जाए। अब इसमें काजू डाल देंगे, इससे जो सब्जी का टेस्ट और भी बढ़ जाता है। और इसको भून लेंगे। टमाटर डाल देंगे और इसको भूनेंगे और कवर कर देंगे। इसके बाद इसका कवर हटा करके इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे। इससे क्या होता है कि आपका जो टमाटर है और आलू जल्दी पक जाएगा। मैं हमेशा टमाटर डालने के बाद नमक थोड़ा डाल देती हूँ ताकि टमाटर अच्छी तरह से गल जाए। और इसमें आप पानी डाल देंगे और इसको मिक्स करके ढक करके पकने देंगे ताकि प्याज और टमाटर दोनों पक जाए अच्छी तरह से। और इसका कुछ देर के बाद ढक्कन हटाएंगे। देखिए कितना अच्छा ये पक चुका है और कलर भी बहुत अच्छा है। अब इसको बंद कर देंगे गैस इसका और ठंडा होने देंगे। उसी पैन को मैंने साफ़ करके गर्म कर लिया है और उसमें एक चम्मच बटर डाल देंगे और तेल भी डाल देंगे और बटर को ज़्यादा जलने नहीं दें। और इसको जो ग्रेवी मैंने पीसा था उसको डाल देंगे।
देखिए कितना अच्छा कलर आया है और टेस्ट तो लाजवाब होगा। अब इसको चला लेंगे, ज़्यादा देर भुने नहीं क्योंकि मसाला जो प्याज और टमाटर था भुना हुआ था। थोड़ा कश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे, इससे ग्रेवी का कलर बहुत ही अच्छा आ जाता है। हल्दी पाउडर भी डाल देंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। देखिए कितना इसका अच्छा टेक्सचर है, क्रीमी। अब ये मटर डाल देंगे, ये फ्रोजन मटर है इसलिए अभी मैं इसको डाल रही हूँ। अगर आप फ्रेश मटर लेंगे तो आप जिस समय मैंने वेजिटेबल फ्राई किया था उसी समय थोड़ा फ्राई कर लेंगे। इसको थोड़ा सा मिक्स कर लिए। देखिए अब इसमें जो ग्राइंडर जार में जो मैंने ग्राइंड किया था उसको धो करके पानी उसमें डाल देंगे। अगर आपको पतला थोड़ा चाहिए तो थोड़ा ज़्यादा पानी डालें, अगर लटपट चाहिए तो थोड़ा पानी कम डालें। मैं थोड़ा सा ग्रेवी इसमें रख रही हूँ इसलिए थोड़ा सा पानी ज़्यादा डाल रही हूँ इसमें। अब इसमें तेज़पत्ता डाल देंगे, जिसमें मैंने टमाटर और प्याज जो ग्राइंड किया था उसमें से तेज़पत्ता निकाल दिया था। अब ये बॉयल आ चुका है, इसमें सब्ज़ी डालेंगे। जो ज़्यादा पकने में टाइम लगेगा उसको पहले डालेंगे, यानी आलू और गाजर डाल देंगे, कॉलीफ्लावर को भी डाल देंगे और इसको मिक्स करके यानी चला करके इसको पकने देंगे ताकि ये पक सके, क्योंकि इसमें ज़्यादा टाइम लगता है पकने में। अब इसको कवर कर देंगे ताकि सारे सब्ज़ी अच्छी तरह से पक जाए। कुछ देर के बाद इसको, इसका ढक्कन हटाएंगे और बाकी बचे सब्ज़ी इसमें डाल देंगे, यानी बीन्स और कैप्सिकम डाल देंगे और चला लेंगे और उसके बाद पनीर भी डाल देंगे। इसको अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद पनीर भी डाल देंगे। देखिए आप देख सकते हैं कितना अच्छा सब्ज़ी दिख रहा है, कलर तो है ही और उसका खुशबू भी बहुत अच्छा आ रहा है। देखिए इसको मिक्स करके इसमें नमक थोड़ा डाल देंगे क्योंकि मैंने नमक थोड़ा सा ही डाला था, और इसको मिक्स कर लेंगे। इसमें जो मैंने मसाला जो बनाया था उसको थोड़ा डाल देंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। अब इसमें कोई गरम मसाला पाउडर नहीं डालना है क्योंकि ये बहुत ही अच्छा इससे टेस्ट आता है। और इसको मिक्स करके पका लेंगे। अब इसको थोड़ा देर के लिए फिर से कवर कर देंगे ताकि मसाला का खुशबू भी आ जाए और पक भी जाए। अब देखिए कुछ देर हो चुका है। अब इसका ढक्कन हटा के कसूरी मेथी डाल देंगे। इसको आप तवे पर गरम करके भी डाल सकते हैं और इसको मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद एक मिनट के लिए कवर कर देंगे ताकि कसूरी मेथी का टेस्ट आ जाए। अब देखिए एक मिनट हो चुके हैं। देखिए सब्ज़ी बनके तैयार है। अब इसको सर्व करने के लिए निकाल लेंगे। आप इस सब्ज़ी को पराठा, पूड़ी या रोटी या या राइस, पुलाव किसी चीज़ के साथ ले सकते हैं इसको, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा टेस्टी सब्ज़ी होता है। बच्चों को बहुत पसंद आता है ये Mix veg sabji और इसी बहाने सारे वेजिटेबल भी खा लेते हैं। तो इस तरह से Mix veg sabji बनाइए। तो लीजिए फ्रेंड्स, ये Mix veg sabji बन के तैयार है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बगल में बेल बटन होगा उसको दबाना नहीं भूलिए और अपने फ्रेंड और फैमिली को शेयर करना नहीं भूलिए।